आप दोनों जो एस्पी साब प्लीज आईए जब आपके अधिकारी किसी शब्द का मतलब ही नहीं समझते तो विवेशना क्या कर रहा है जब उनको भाले और तीर की चोड में अंतर नहीं वालू बंदूक और घंडे की लाटी की चोड में अंतर नहीं वालू तो विवेशना क्या कर रहा है सर इनको बताया था सर मैंने बताया था कि ग्रैविट का मतलब यह होता है मैंने इनको समझाया था कि ग्रैविट का मतलब यह होता है कि यह मैं पतलब न बता ही मुझे तो मालुम है इसा आपके पूरे उससे जब आप उठके जा रहे थे मेरे मना करने के बाप जूत और जब मुझे आपको बुलाना पड़ा तब तो ऐसा लगा नहीं कि आप घबराय और आपको कोड का संब्मान नहीं, आप उठके कैसे जा रहे थे, अगर आप घबराए हुए होते तो आपकी हिम्मत नहीं होती कि आप वहां से उठके बाहर जाने का चेश्टा करते और आपके एसपी साब की प्रेजन्स में आप उठके बाहर जा रहे थे मिस्टर खरे ऐसा हुआ आप नहीं थे इसलिए आपको बता देता हूँ मैंने लंच में उठते वक्त यह कहा था कि यह बैठे रहेंगे यहां पर उसके बाद में मैं अपना पास्वर केसे एंड वाटनॉट जो भी था मैंशन केसे वह ले रहा था यह दौनों सज्जन उठके बाहर जाने लगे इस आप और आपको परमिशन लेने की जड़ूरत की कोट से आप और आपके क्लाइंट हैं कंसल्टेशन से कोई रोक नहीं सकता कि वाले जाने कोट वाले लिए लगे विए लिए रुटर लिए लोग्टरो था लिए लुटर भी से बसाफ आपके क्लाइंट लुट कर था मैंशनेको प्रिए पास्वरूर्ण यदि नवाले लुक्तप बाला प्रिएंट एल्या लुट्ट व्यूर लाओ लिए इन के के But as long as I am holding the court, you are required to maintain the majesty of the court. And their SP did not stop them. Sir, my humble submission is... He should have asked, कि साथ, उनको हिंदी अंगरेजी इतनी नहीं आती मैं मान लिया. SP साथ, आप तो IPS officer है, डिरेक्ट लगते हैं, इससे. उनको बोलना चाहिए था, कि कोट ने कहा है, आप बिगर कोट की अनुमती के नहीं जा सकते. My humble submission is that, sir. हम लोग कहीं नहीं गए, sir. आपके बात नहीं हो रही है, आपके सामने वो दोनों उटके गए, मैंने सामने उनको दोनों को बिलाया है. सर, वो एक एडवोकेट सार आये थे, उन्होंने बोला कि आप दोनों चलिये थे, इस कारणा. कौन से एडवोकेट सार आये थे, बताईए, कौन से एडवोकेट सार आये थे?